नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Let's Funn Tech में। फ्रेंड्स, यूआईडी की तरफ से एक नई update aai है जिसके तहत आप अपने Aadhaar card का name, date of birth, gender या फिर address online खुद से update कर सकते हैं। तो आज की इस video में इसी टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आपको इस तरह से कोई भी update करना होता था तो आधार सेवा केंद्र पे आपको विजिट करना होता था, बट यूआईडी के इस अपडेट्स के बाद आप अपना name, date of birth, gender और address, ये चारों चीज़ें आप खुद से update कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी इनरोलमेंट अपडेट सेंटर पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो इस video ke end tak bane rahiye और इसके सारे रिक्वायर्ड स्टेप्स के बारे में आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो video को बिना स्किप किए हुए देखिए और सारे स्टेप को फॉलो करके आप अपने Aadhaar card को सही तरीके से update कर सकते हैं। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ आपको टाइप करना है S S U P dot U I D A I dot G O V dot in. इस वेबसाइट का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी इसको गो थ्रू कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको इंटर प्रेस करना है। इंटर करने के बाद आप Aadhaar self service update portal पे आ जाएंगे। तो इस पे आप देख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था, you can update your name, date of birth, gender, address and language online, ठीक है। और इसमें आप देख सकते हैं registered mobile number is mandatory for online Aadhaar update request, okay. और उस पर एक ओ टी पी आएगी जिसके थ्रू ये आपको ऑथेंटिकेट करेगी, ओके। और जब इससे भी और नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स में आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट का यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको टोटल बत्तीस डॉक्यूमेंट का लिस्ट है जिसमें से आप किसी एक का यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद प्रूफ ऑफ, अ, address की बात करें तो यहाँ भी आपको लगभग पैंतालीस ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जिस, जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। अगर बात करें Date of Birth, अ, डॉक्यूमेंट्स में तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि इसमें ल-, लगभग टोटल पंद्रह ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जिसका यूज आप Date of Birth certificate के रूप में आप यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद है आपका proof of relation. Proof of relation में आप इन चौदह डॉक्यूमेंट्स का आप यूज़ कर सकते हैं। इस वेबसाइट पे आकर के अपने अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि आपको क्या, क्या update कराना है और कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाली है इसमें, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग इस वेबसाइट पे विजिट करके आप एक-एक चीज़ को आप अच्छे से पढ़ लीजिए तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिलहाल मैं यहाँ पे प्रोसीड टू update Aadhaar पे क्लिक करता हूँ।
तो फ्रेंड्स, इसके बाद आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर करना है और आधार नंबर एंटर करने के बाद आपको नीचे जो कैप्चा कोड शो हो रही है तो कैप्चा कोड आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद आप यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे यूआईडी की तरफ से एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो ओटीपी इंटर करके जैसे ही आप लॉगिन करते हैं, आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगी जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको update demographic data including address. तो अगर आपका डेमोग्राफिक डेटा आपको अपडेट करना है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और इसके नीचे जो सेकेंड ऑप्शन आपको दिख रही है update address via secret code, अगर आपके पास वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप update address via secret code के थ्रू जा सकते हैं। मैं यहाँ डॉक्यूमेंट के थ्रू अपडेट करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ से आप language name, gender, date of birth और address में जो भी आप अपडेट करना चाहते हैं सोच समझ के अपडेट करिएगा, क्योंकि आपका name थ्री अटेम्प्ट्स लेफ्ट बताया जा रहा है, यानी कि आप name लाइफ टाइम में तीन बार आप अपडेट कर सकते हैं। और gender वन अटेम्प्ट्स लेफ्ट बताया जा रहा है, इसमें जिसका मतलब ये हुआ कि आप gender को लाइफ टाइम में सिर्फ एक बार अपडेट कर सकते हैं। ठीक इसी तरह Date of Birth में भी आप लाइफ टाइम में एक बार ही अपडेट कर सकते हैं। तो, तो जो भी अपडेट करिएगा सोच समझ के करिएगा ताकि फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और address में कोई लिमिटेशन नहीं है, तो address को आप कितना बार भी चेंज कर सकते हैं। तो इनमें से जो भी आपको अपडेट करना है आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद प्रोसीड पे क्लिक करिए। सपोज that मुझे name और Date of Birth change करना है तो मैं डेट ऑफ name और Date of Birth सेलेक्ट करके प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक कंफर्मेशन पेज ओपन हो जाएगी जिसमें सारी टर्म एंड कंडीशन दी हुई है। तो इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए और पढ़ने के बाद यहाँ पे आप यस पे क्लिक करके प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद जितने फील्ड्स आप सेलेक्ट किए थे अपडेट करने के लिए उतने टैब आपके सामने ओपन हो जाएगी। जैसे कि मैं name और Date of Birth सेलेक्ट किया था तो मेरे सामने दो टैब ओपन हो चुकी है। तो फर्स्ट टैब में जैसे कि पहले name को करेक्ट करना है तो name में आपको करंट name शो हो जाएगा। आप करंट name देख सकते हैं कि उसमें आपका Aadhaar card में अब करंट डेट में क्या name है। आप और उसके बाद अगर आप उसमें कोई प्रॉब्लम है तो अब यहाँ पे आप सही स्पेलिंग टाइप कर लीजिए। सही स्पेलिंग टाइप कर लेने के बाद जब आप स्पेस प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपका ऑटोमेटिकली हिंदी टाइप हो जाता है। स्पेस प्रेस करने के बाद हिंदी name में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप गूगल ट्रांसलेट का यूज़ करके आप अपने नाम को यहाँ पे सही कर सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है पहले आपको डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट में से आपको उस डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपका जो डॉक्यूमेंट्स जो डॉक्यूमेंट है उसको अपलोड करना है। एक कंडीशन है जिसमें आप मैक्सिमम साइज़ दो एम बी का यूज़ कर सकते हैं और सपोर्टेड फॉर्मेट में J P E G, P N G और पी डी एफ को भी अपलोड कर सकते हैं। तो अपलोड करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
इसके बाद आप Date of Birth वाले टैब में चले जाएंगे। जो भी आपका करंट Date of Birth है यहाँ आपको शो हो जाएगा और जो आपको सही करना है यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है। जो आपका सही Date of Birth है यहाँ आपको नीचे में टाइप कर लेना है। टाइप कर लेने के बाद आप कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं Date of Birth के लिए, तो डॉक्यूमेंट को पहले सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपका सेम कंडीशन है, फाइल का साइज होना चाहिए दो मैक्सिमम दो एम बी का और J P E G, P N G और पी डी एफ में से कोई भी चलेगा। इसके बाद आपको प्रीव्यू पे क्लिक करना है। तो इसके बाद आप अपने प्रीव्यू डिटेल्स को अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, जो भी आपने अपडेट किया है वो सही है या नहीं, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किया है उसको भी अच्छे से आप चेक कर लीजिए। तो इसे कंफर्म करने के लिए आपको फिर से कैप्चा वेरिफिकेशन का स्टेप को पूरा करना होगा। तो कैप्चा वेरिफिकेशन में फिर से आपको कैप्चा इंटर करना है। तो कैप्चा इंटर करने के बाद आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक बार फिर से वन टाइम पासवर्ड यू आई डी की तरफ से आएगी, तो उसको आपको फिर से यहाँ पे वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करने के बाद इस चेक बॉक्स पे क्लिक करके मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है। तो इसके बाद आपको पेमेंट गेटवे की वेबसाइट पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो वहाँ से आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग की मदद से पचास रुपये का पेमेंट करना है। तो पेमेंट करने के बाद आपको एक स्लिप मिलेगी, आप उसे डाउनलोड करके रख लें और आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी एक यू आर एन नंबर आएगा, ठीक है। वहाँ से आपको अगर अपने Aadhaar card की अपडेट की स्टेटस चेक करनी है तो आप वहाँ यू आर एन नंबर इंटर करके अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और फ्यूचर में इसी तरह के वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन इनेबल कर लें, ताकि मैं फ्यूचर में जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन चली जाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।